जब ना इसको देखते हैं हम यह हमारा एक छोटा सा निमेरिकल है इससे हमें समझ आजाएगा कि लीनिया प्रोबिंग एक्चॉल में काम कैसे खड़ता है ठीक है तो देखते हैं अब सब्सक्राइब कि हमार को यह वाली कीज दीवी है और हमें इस टेबल में फिल करनी है एक तू तीम चाहँ जीरो वन टू थी फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन ओके हम ना ऐसे ले लेते हैं कुछ भी ठीक है कुछ भी मतलब यह हमारा एक टेबल है ठीक है क्या साइज है इसका 11 तो अब हमना इसको देखते हैं है एक है देखो अब इसकी एंट्री कैसे फिल करेंगे पहले हम देखेंगे इसको ह्नौड को ह्नौड किया है स्वन मॉड्ड 7 मॉड्ड 11 की क्या वैलियू आएगी इसकी वैलियू आई 7 तो हम क्या कर एंगे सेवेंथ इंडेक्स पर जायेंगे और यहाँ पर 7 लिख है ठीक है सिंपल अब दूसरी वैल्यू देखते हैं 36 वैल्यू क्या हमारी 36 36 का एच नौड निकलो एच नौड ऑफ 36 क्या आ जाएगा हमारा 36 मौड 11 क्या अंसर मिलेगा हमें 3 ओके तो यहां पर आ जाएगा हमारा 36 अब आते हैं हम उस पर 18 पर 18 का एच नौड क्या निकलेगा हमारा 18 18 मौड 11 क्या आयागा हमारा 7 अब देखो यहां पर क्या हुआ हमारा आया 7 7 पर तो पहले से यह उक्यूपाइड है अब क्या करेंगे हम linear probing technique अब इसका h1 निकालेंगे h1 क्या होता है मैंने आपको पहले बताया था एक formula होता है क्या था formula hi is equal to hash of x plus i mod size यह किसका size है table का तो यहां पर हम वही लगा देंगे 18 प्लस i क्या है हमारा 1 mod 11 तो it will give 8 result 8 it is unoccupied तो आप यहां पर दाल दो 18 ओके यह भी हो गया अब देखते है 62 देखो 62 में क्या है अब मारा h0 निकालो इसका 62 का 62 का h0 आदेगा मारा 62 62 mod of 1 11 ठीक है यह हमें देगा 7 ठीक है इसने क्या दिया आप में 7 7 is occupied तो h1 निकालो 62 plus 1 mod 11 it will give 8 8 is also occupied 8 is also occupied now it will calculate h2 तो यहां पर क्या 62 62 plus 2 mod 11 is it will give 9 so it will check it is unoccupied so put this value 62 so this is a way how linear probing works मुझे लगता है कि आपको समझ आगया होगा अब thank you so much अब हम पढ़ते हैं उस पे quadratic probing पे friends before going into quadratic probing मैं आपको यहां पे एक चीज बहुत इंपर्टन चीज है वो बहुत बार interview में बूची भी जाती है कि सबसे पहले तो linear probing में मतलब hashing में हम 3 functions use करते हैं एक होता हमारा insert एक होता हमारा delete और एक होता हमारा search ठीक है तो ना हर एक block की ना तीन states maintain होती है हर एक block की तीन states maintain होती है पहली होती है empty ठीक है और इसको हम बोलते हैं unoccupied ठीक है क्या बोलते हैं हम इसे unoccupied state और हमारी दूसरी state होती है हमारी occupied जिसमें element होता है और तीसरी होती है हमारी deleted यह मैं क्यों आपको बता रहा हूँ अभी आपको समझा जाएगा देखो हमने क्या किया मैं आपको ऐसे समझाता हूँ कि पहले न मैंने काम किया यह हमारी values suppose की fill है अब मैंने क्या कि मेरे को 18 को डिलीट करना है तो मैं क्या करूंगा मुझे इसकी hash value पता करनी है मैं को इसकी hash value तो same order में हम पता करेंगे जैसे हमने यह निकाला था if I want to delete this key so what needs to be done is सबसे पहले मैं mod निकालूंगा 7 आया 7 पे देखूंगा यहाँ पर key match हो रही है 18 से नहीं match हो रही तो मैं आप similar तरीके से ऐसे चलूंगा 18 plus 1 यहाँ पर match हो गई so match is found now अगर मुझे इसको delete करना है तो मैं क्या करूंगा इसको delete करूंगा और इसकी जो state है ना इसकी state को मैं बोल दूँगा deleted क्या बोलूँगा deleted यह करना बहुत important है क्योंकि हम क्या कर रहे हैं एक sequence में elements को store कर रहे हैं अगर मैं इसकी definition को देखूं linear probing की तो इसकी definition बताती है हमें कि हमें तब तक searching की अगर मैं आप बात करूं तो searching की definition क्या बोलती है इसको आप note कर ले न कि आप searching करो कब तक till आपको empty block is found जब तक आपको empty block ना मिल जाए तब तक आपको उसको search करते रहना है जब तक आपको कोई empty block ना मिल जाए अगर मैंने इसकी state empty रखी होती और अगर मुझे find out करना suppose कि मैं आपको ऐसे समझाता हूं कि पहले मेरा 7 था मैंने इसको delete कर दिया और इसकी state को empty बना दिया और यहां पर 62 store था ठीक है 7 पर आया और यहां पर 62 plus 1 mod 11 किया मैंने तो यहां पर मैंने देखा empty तो वो क्या करेगा अब display कर देगा जब तक उसको empty लेशना मलती वो search करता ही रहता है वो search करता ही रहता है जैसे उसको empty मिली और status उसका element उसको नहीं मिला तो वो बोल देगा not in the table but 62 is in the table तो वो क्या करेगा कि जैसे अब मैंने इसकी state delete कर दी तो it will continue its traversal तो यह बहुत important चीज है कि आप अपनी state को deleted बनाओ if you are so that you can you know able to find the element which is in the table तो यह बहुत important चीज है linear probing कि हमें states को maintain रखना होता है find state, empty state, occupied state और deleted state यह बहुत important चीज है तीन आपको यह एक variable ले सकते हो अगर आप इसका program लिखोगे ना तो एक variable ले लेना ठीक है जिसमें हम 0, 1, 2 से हम हर एक state को define कर सकते हैं हर एक state को हम define कर सकते हैं कि हम ऐसे कर सकते हैं तो this is linear probing यह deleted वाला प्लीज यह interview में बहुत बार पूछा गया है एक बार आप इसको ध्यान से देखना ठीक है और अब हम आगे बढ़ते हैं quadratic probing पर झाल है